मैं हूँ नफीसा खान स्वागत करती हूँ आपका जीवन कोश में दोस्तो अनार एक ऐसा फल है जिसका पूरा परिवार यानि की उसकी पत्तियां उसकी चाल उसके बीच और यहां तक कि उसके छिलके और फूल भी और शिदिय गुणों से भरपूर होते हैं बात करें अगर अनार के छिलकों की तो इसमें इतने गुण हैं कि अगर इने रोजाना खाया जाए तो आपकी शरीर में कई बीमारियों की शुरुवात ही नहीं हो पाएगी और जो बीमारिया है वो ठीक हो जाएंगी अनार की छिलके में सिहत के साथ सौंदर समस्याओं को दूर करने का भी गुण होता है पेट से लेकर बाल जड़ने तक हर समस्या में अनार की छिलके का इस्तमाल आप आराम से कर सकते हैं और इसके फायदे उठा सकते हैं वही स्किन के लिए भी ये बेहत कारगर है तो आईए आज अनार के छिलकों के इनी गुड़ों को जानते हैं और इन छिलकों से आपको किस-किस तरह की फायदे होते हैं ये भी जानते हैं सबसे पहले बात करेंगे स्किन का पी-अश लेवल किस तरह मेंटेन करता है अनार का छिलका जी हाँ, अनार के छिलके को छाओं में सुखा कर आप पीस लें और इसका पाउडर बना लें अब इसे दही और निम्बो की कुछ बूंदे मिला कर एक बढ़िया सा पेस्ट बना लें इस पेस्ट को अपने चहरे पर लगा कर 10 मिनट तक रखें इसके बाद इसे साधे पानी से धोलें ऐसा करके आप अपनी स्किन का पीएच लेवल बहतर करेंगे जिस तरह जमीन का पीएच लेवल बहतर होता है तो फसल अच्छी होती है ठीक उसी तरह, अगर स्किन का पीएच लेवल बहतर होगा तो चहरे पर चमक आएगी, कसावत आएगी और आपकी खुबसूरती हमेशा कायम रहेगी बात करेंगे अब पीरियट्स के दर्द के बारे में पीरियट्स में एक नहीं कहीं तरह की समस्याएं औरते छेलती हैं कभी पेट में दर्द होता है, कभी हैवी ब्लीडिंग या पीरियट्स का असमय होना भी काफी टेंशन दे जाता है इन सारी टेंशन का हल अनार के छिलके में छुपा हुआ है जी हाँ, अनार के छिलके के पाउडर को अगर आप गुनकुने पानी से रोज एक चबमच लिया करें तो इससे पीरियट से जुड़ी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी बात करेंगे अब बवासीर में रामबान की तरह किस तरह काम करता है अनार का छिलका जी हाँ, बवासीर की शिकायत होने पर अनार के छिलके से एक औश्यदी दवा आप घर पर बना सकते हैं इसमें जितना भी आप अनार की छिलके का पाउडर ले रहे हैं, उसके चार भाग रसौत लेना है और आट भाग आपको गुड मिलाना है रसौत आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर या फिर आयूर्विदिक शौप पर आराम से मिल जाएगा अब इन तीनों चीजों को अच्छी तरह से मिला ले और इसकी छोटी छोटी गोलियां बना कर फ्रिज में रख दें अब इसकी तीन तीन गोलियों को आप सुबह और शाम रोजाना ले आपको बवा सीर में काफी स्यादा आराम मिलेगा बात करेंगे डेंटरफ की अनार के छिलके को नारियल के तेल में मिला कर या पका कर या फिर सिर्फ अनार के छिलके का पाउडर आप नारियल के तेल में मिला लें अब इस तेल को आप अपने बालों पर लगाएं या आपके बालों को डेंडरफ मुक्त भी बनाएगा और बाल की जो छोटी मोटी प्रॉब्लम्स होती हैं वो सारी दूर हो जाएंगी आप चाहें तो इसमें नीम्बू का रस भी मिला सकते हैं इस तेल को आप चाहें तो बाल दोने से एक रात पहले या फिर दो घंटे पहले ज़रूर लगाएं ताकि आपके बालों को इस तेल का पूरा फायदा मिले और आपके डेंडरफ की प्रॉब्लम्स दूर हो जाएं जिन लोगों को तनाव रहता हो वो अनार के छिलके के पाउडर को एक चमच गुन-गुने पानी से लेना शुरू कर दें ये कॉलिस्ट्रॉल ब्लड प्रेशर में भी काफी कारगर है साथ ही मूँ की समस्याएं जैसे छाले, सांसों की दुरगंद और जिंजे वायट्रिस साथी में भी ये बेहत कारगर होता है एक ग्लास पानी में एक चमच पाउडर मिला कर दो बार गरारी करें इससे मूँ और दातों से जुड़ी समस्याएं भी दूर होती हैं अब बात करेंगे कि जुर्यों और मुहासों में किस तरह फायदा देता है अनार का छिलका जिहां स्किन को खराब होने से बचाता है जुर्यों को दूर करता है बही ये मुहासों और स्किन से जुड़ी दूसरी दिक्कतों को भी दूर करता है इसे इस्तमाल करने का तरीका क्या है ये भी आपको बता देते हैं आपको सबसे पहले अनार के छिलके का पाउडर तयार कर लेना फिर जरूरत के मताबिक कच्चे दूद में मिलाकर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लें इसे फेस पैक की तरह पूरे चहरे पर लगाएं और सूखने के बाद धो दें आप देखेंगे कि मुहासुक के दाग छोटे मुटे जो दाग धबे चहरे पर हो जाते हैं अपसे आप अनार की छिलकों को फेकेंगे नहीं बलकि अनार छिलने के बाद उसको निकाल कर सुखा कर एक केर टाइट डबे में रख लेंगे और जरूरत पढ़ने पर उसे इस्तिमाल करेंगे ताकि डॉक्टर से आपको थोड़ा दूर ही रहना पड़े तो ये थी आज की खास जानकारी जिसमें हमने आपको बताया कि किस तरह अनार के मामूली से दिखने वाले चिलके आपको बेश कीमती फायदे दे जाते हैं उमीद करते हैं आज की ये खास जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो अगर ये जानकारी अच्छ लगी है से लाइक करें, शियर करें, सब्सक्राइब करें जीवनकोश को और देखते रहें जीवनकोश